नमस्ते दोस्तों, TERRACE GARDENING AND FARMING में आप सभी का स्वागत है। जैसे कि यहाँ पे हम लोगों ने ये जो ट्रे है इसमें कुछ सीड्स डाले थे। ये बीट रूट के सीड्स है और ये अच्छे खासे जो है यहाँ पे आए हैं। और अभी जो है इनको मैंने एक थोड़ी देर पहले एक दूसरे ग्रो बैग में लगाया है, तो उसका आपको दिखाऊंगा। और दूसरा है कि दूसरी जगह यूज़ करने से बेटर हम लोगों ने यहाँ पे थोड़े से सीड्स डाले हैं जो कि अभी गर्मी में ये मिर्च देने वाले हैं। तो अभी ही इसके पौधे तैयार करने का काम चल रहा है। इसको और कुछ दिन लगेंगे पॉट में शिफ्ट करने के लिए। तो जो ये जो देख रहे हैं ये बहुत अच्छी तरह से ग्रो हुए हैं और कुछ मैंने लगाए हैं। अभी एक जो है वो आपको लगा के दिखाता हूँ। ये ऐसा गीला है तो पूरा जो है निकल आया है, तो इसको आप ग्रो बैग में लगाएंगे। ये जो है ये थोड़ी सी अलग मिट्टी है और इसमें कल ही मैंने आ, ये यहाँ पे देख सकते हैं सरसों की खली इसके अंदर डाली हुई है। और सरसों की खली डालने के बाद इसको पानी छोड़ा है। आप सरसों की खली डायरेक्ट भी दे सकते हैं या पानी में डाल के भी दे सकते हैं। तो मैंने डायरेक्ट ही दिया है। यहाँ पे देख सकते हैं ये मैंने थोड़ी देर पहले लगा के पानी छोड़ दिया था और ये जो है ये मैंने अभी लगाया है। तो देखते हैं अभी कैसे ग्रो होता है। और ये जो मिट्टी है ये पूरा ब्लॉक ब्लैक सॉइल है। आ, हमारे यहाँ पे इसको काली मिट्टी बोलते हैं। इसमें थोड़ा सा ही कोकोपीट डाला है, तो इसमें अगर अच्छा आता है तो नेक्स्ट जो है ग्रो बैग इसकी करने वाले हैं, क्योंकि ये मिट्टी हमारे पास बहुत सारी अवेलेबल है। तो इस तरह से ये किया है। अगर आपको अच्छा लगता है तो ज़रूर लाइक कीजिए और आगे आने वाली वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ताकि बहुत सारी जो वीडियो है आगे कुछ दिनों में आने वाली है। तो धन्यवाद।